इस वीडियो में हम समझेंगे linear equation in one variable. Linear equations को किस तरीके से सॉल्व करना है, linear equations जो भी होंगी उन्हें सॉल्व कैसे करना है, इसके जो बेसिक रूल हैं, बेसिक रूल्स होंगे उन्हें हम समझने वाले हैं, ठीक है ना। अब हमारे पास फोर रूल्स हैं इन्हें सॉल्व करने के, मतलब आपको चार बातें जो हैं, चार बातें जो हैं याद रखनी है। ये चार बातें जिस दिन दिमाग में बैठ जाएंगी, जिस दिन दिमाग में बैठ जाएंगी, linear equation सॉल्व करते हुए गलतियां नहीं होंगी, ठीक है। अब चलो रूल की तरफ बढ़ते हैं। पहला रूल क्या कहता है, देखो पहला रूल कहता है जो माइनस में है उसको प्लस में चेंज करो, ठीक है। दूसरा रूल क्या कहता है, जो प्लस में है उसको माइनस में चेंज करो। तीसरा रूल क्या कहता है, जो डिवाइड में है उन्हें मल्टीप्लाई में चेंज करो। चौथा रूल क्या कहता है, जो मल्टीप्लाई में है उसको डिवाइड में चेंज करो, ठीक है। ये याद रखना है, माइनस वाला प्लस में बदल जाएगा, प्लस वाला माइनस में बदल जाएगा, डिवाइड वाला मल्टीप्लाई में बदल जाएगा, मल्टीप्लाई वाला डिवाइड में बदल जाएगा, ठीक है। ये आपको चार बातें याद रखनी है। अब दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा, यूज कैसे करना है, यूज कैसे करना है। रुको, सब्र करो, सब होगा। होगा कैसे, देखो लगाने कहाँ है रूल, इक्वेशन पे लगाने हैं। किस पे, इक्वेशन पे, ठीक है। एक एक्स्ट्रा बात और याद रखो सॉल्व करने के लिए, ठीक है ना। क्या है, देखो इक्वेशन कुछ इस तरीके से होती हैं, x plus five is equal to seven, ऐसी कुछ इक्वेशन होती है, ठीक है ना। अब देखो यहाँ पे हमें क्या करना है, जो ये बेचारा x घूम रहा है इसकी वैल्यू पता करनी है। क्या करनी है, वैल्यू जो है वो पता करनी है, ठीक है ना। वैल्यू पता करने के लिए इस फाइव को हमें भेजना पड़ेगा कहीं और। कहाँ भेजना पड़ेगा, इस इक्वल के इधर राइट साइड, ठीक है। अब एक्स्ट्रा बात क्या थी, हमेशा जो इंग्लिश वाले चीज़ें होंगी, इंग्लिश वाली मतलब जिसके साथ ए लगा है, बी लगा है, सी लगा है, एक्स है, वाई है, जेड है, एम है, टी है, यू है, वी है, कुछ भी लगा है, उसको लेफ्ट साइड पे रखो। कहाँ साइड, लेफ्ट साइड पे रखो। और जो नंबर वाले हैं, कौन से नंबर वाले हैं, उन्हें कहाँ रखो, राइट साइड पे। कहाँ पे, राइट साइड पे। किधर, राइट साइड। करना क्या है, इंग्लिश वाले को कहाँ रखना है, लेफ्ट साइड। कहाँ, लेफ्ट साइड। नंबर वालों को कहाँ रखना है, राइट साइड, ठीक है। अब मान लो टू एक्स होता तो ये भी इंग्लिश वाला ही है क्योंकि एक्स लिखा हुआ है इसके साथ, तो ये टू एक्स पूरा का पूरा कहाँ आएगा, लेफ्ट साइड ही आएगा। इंग्लिश कहीं भी है, X Y Z A B C D कुछ भी, वो रहेगा लेफ्ट साइड, ठीक है।
चलो शाबाश। अब क्या आगे बढ़ते हैं। ये एक्स्ट्रा बात आपको ध्यान में रखनी है, इंग्लिश वाले कहाँ रखने हैं, इंग्लिश वाले रखने हैं लेफ्ट साइड में, और बिना इंग्लिश वाले कहाँ रखने हैं, राइट साइड पे, ठीक है ना। चलो इतना समझ गए हो। यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा, ये बिना इंग्लिश वाला है, इसको राइट साइड भेजना पड़ेगा। जैसे ही साइड चेंज होगी, लेफ्ट से कोई राइट में जाएगा या राइट से कोई लेफ्ट में आएगा, ये रूल फॉलो करने हैं। जगह चेंज रूल चेंज, मतलब जगह चेंज रूल फॉलो, ठीक है ना। जैसे ही लेफ्ट से कहाँ जा रहा है, राइट में, लेफ्ट से राइट में और राइट से लेफ्ट में, क्या ये रूल लगाने हैं। अभी रूल कैसे लगाने हैं, ये फाइव जा रहा है ना, कहाँ फाइव जा रहा है, फाइव जो है लेफ्ट में है, लेफ्ट से कहाँ जा रहा है, राइट में, ठीक है। फाइव को हमें यहाँ भेजना है ना, इधर इस साइड, इस साइड भेजना है। तो जब उस साइड भेजना है तो रूल कैसे लगाना है, ध्यान से देखना है, ठीक है, बिल्कुल ध्यान से। ये बेसिक बता रहा हूँ, बहुत धीरे धीरे बताता हूँ, बता रहा हूँ ताकि गलतियाँ ना हो। एक्स के आगे क्या लगा है, प्लस, तो प्लस कहाँ है, ये रहा प्लस, तो ये रूल लागू होगा। तो ये प्लस में है, दूसरी जगह जाके क्या बन जाएगा, माइनस में बन जाएगा। तो एक्स ऐसा ही रहेगा। अब ये इक्वल की बारी आ गई लिखने की, इक्वल लिखा। अब जो सेवन है दूसरी साइड उसको पहले लिखेंगे ऐसे। अब जो आ रहा है, आ कौन रहा है, ये फाइव जो है अब वो आ रहा है। फाइव पहले कैसा था, फाइव पहले प्लस वाला था, और प्लस वाला जब जाता है एक दूसरी जगह वो माइनस वाला हो जाता है। तो क्या लिखेंगे इसके आगे, माइनस लिखेंगे, और सॉल्व करके क्या हो जाएगा, सेवन माइनस फाइव टू हो जाएगा, ठीक है। आया समझ में? नहीं आया तो एक बार और दूसरा सम देखते हैं। X minus five equal seven, ऐसा ही है, बिल्कुल यही सम है, पर चेंज क्या है, यहाँ प्लस था इधर, यहाँ इधर क्या है, माइनस लिखा हुआ है, ये देखो माइनस लिखा है, है ना, इधर देखो, ये देखो माइनस लिखा है, लिखा है माइनस। सॉल्व कैसे करना है, इस फाइव को भेजना पड़ेगा कहाँ, इस साइड भेजना पड़ेगा ना, इस साइड भेजना है तो करना क्या है, देखो ये x यहीं रहेगा, फाइव के आगे क्या है, माइनस लिखा है, माइनस कहाँ है, यहाँ पे है, माइनस वाला दूसरी जगह जाके क्या बनता है, ये देखो प्लस में बन, बन जाता है। तो x वहीं रहे, x यहीं रहेगा, इक्वल हमें दोबारा ऐसे ही लिखना है, और माइनस फाइव जब दूसरी जगह जाएगा तो सेवन पहले उसका इंतजार कर रहा होगा, फाइव आ रहा है, आया, फाइव आया, फाइव के आगे पहले माइनस था, माइनस था तो अब क्या लिखना है, प्लस लिखना है, x यहीं पे रहेगा, सात और पाँच कितना हो गया, बारह, ट्वेल्व, आंसर आ गया, ठीक है। अब एक बार मल्टीप्लाई में करके देखते हैं, x multiply seven equal five. अभी सेवन को भेजना है उधर, सेवन के आगे क्या लिखा है, मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई कहाँ है, मल्टीप्लाई है यह है यहाँ पे, जब दूसरी जगह जाएगा तो क्या बनेगा, डिवाइड बन जाएगा। तो क्या लिखेंगे, x ऐसे ही, मल्टी मल्टीप्लाई तो लिखना नहीं है, अब ये इक्वल लिखना है, इक्वल फाइव ऐसे ही, अभी सेवन आ रहा है, सेवन आएगा, देखो फाइव पहले लिखा क्योंकि फाइव यहाँ पहले था, फाइव ऊपर लिख दिया। अब सेवन के आगे क्या लिखा है, सेवन के आगे मल्टीप्लाई है, मल्टीप्लाई वाला किसमें कन्वर्ट होता है, मल्टीप्लाई वाला जो है डिवाइड बन जाता है। देखो ये वाला रूल, इधर वाला, ये वाला, ठीक है।
तो फाइव तो पहले है, सेवन जाएगा, सेवन के आगे क्या है, मल्टीप्लाई, सेवन अब दूसरी जगह कहाँ क्या क्या होगा, वो नीचे चला जाएगा, ऐसे डिवाइड में चला जाएगा, फाइव अपॉन सेवन इस तरीके से हो जाएगा। अगर ऐसे होता x upon two is equal to five, अब क्या है, इस टू को भेजना पड़ेगा दूसरी साइड, ठीक है, टू के आगे क्या है, टू के आगे ये लाइन, लाइन का मतलब डिवाइड, क्या मतलब इसका डिवाइड, क्या मतलब डिवाइड, डिवाइड वाला दूसरी जगह जाके क्या होगा, मल्टीप्लाई में, तो क्या लिखेंगे x is equals to five ऐसे का ऐसा, और टू आ रहा है, टू के आगे क्या लिखना है मल्टीप्लाई, और ये टू, x की वैल्यू क्या हो गई टेन। किया क्या, जो ये डिवाइड में था, ये ऐसे डिवाइड में था टू, ठीक है ना, टू यहाँ डिवाइड में था, इसको टू के आगे क्या लिख दिया मल्टीप्लाई। तो ये कुछ रूल हैं, एक सम करते हैं जो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो। Two x plus three is equals to क्या लिखें, इलेवन लिख देते हैं, ठीक है ना। हुआ क्या देखो, पहले क्या करेंगे, इस थ्री को भेजेंगे दूसरी साइड, हमको क्या करना है, इस x की वैल्यू पता करनी है, ठीक है ना। इस थ्री को दूसरी साइड भेजेंगे तो टू एक्स ऐसे का ऐसा ही, अब ये थ्री के आगे क्या है, प्लस है, थ्री के आगे क्या है प्लस, प्लस वाला दूसरी साइड जाएगा तो क्या बन जाएगा माइनस, ये इलेवन ऐसे लिखना है, ये थ्री यहाँ प्लस है, इधर आके क्या हो गया माइनस, तो ये जब इसको सॉल्व किया तो क्या हो गया, ये हो गया एट, ठीक है। अब अगली लाइन में क्या करना है, देखो अगली लाइन में क्या करेंगे, अब इस x की वैल्यू चाहिए ना हमें, पर x के आगे ये टू भी तो है, ये दिमाग खराब कर रहा है ये टू, इस टू को भी भेजना पड़ेगा यहाँ से कहीं और, कहाँ भेजना है, एक ही जगह है, दूसरी जगह इक्वल के राइट साइड। अब x, x ऐसे है, two x is equals to eight, जब ऐसे नंबर चिपका हुआ हो इसका मतलब मान लेना है कि मल्टीप्लाई का साइन है, कैसा साइन है, मल्टीप्लाई का। और जब कोई मल्टीप्लाई वाला साइन दूसरी जगह जाता है तो क्या साइन बनता है, डिवाइड वाला साइन बन जाता है। क्या बनता है, डिवाइड वाला साइन। तो x ऐसे ही रहेगा, एट यहीं और टू यहाँ मल्टीप्लाई में है तो दूसरी जगह जाके वो डिवाइड के जैसा काम करेगा। X is equals to क्या हो जाएगा, टू वन ज़ा टू, टू फोर ज़ा एट, आंसर कितना आ गया फोर, क्या आ गया x का आंसर आ गया फोर। देखो ये मैंने कुछ चार बातें आपको बताई हैं, ठीक है, ये बातें आप ध्यान में रखिए, आपके सभी सम हो जाएंगे इन बातों को ध्यान में रखते हुए। बाकी सभी सम्स के जो एट्थ क्लास का, एट्थ क्लास की बुक में जो भी सम है इस चैप्टर के, सभी का सॉल्यूशन मैं वन बाय वन आगे भेजता रहूँगा, ठीक है। आपको क्या करना है, सब्सक्राइब कर लेना है, क्या करना है, सब्सक्राइब कर लेना है। तब तक के लिए धन्यवाद।